नमस्कार, very warm welcome to all of you on this educative platform. This is your friend and mentor Anshul Garg. मेरे प्यारे दोस्तों, हमने जो हमारी सीरीज स्टार्ट कर रखी है ये महामंथन, ठीक है, आज उसकी हमारी फोर्थ क्लास है। वैसे आज ठंड भी बहुत है, इस ठंड को देख के मेरे को एक लाइन याद आ रही है कि सर्दी का मौसम और कोहरे का नज़ारा, चाय के दो कप, एक हमारा और दूसरा भी हमारा, दूसरा और किसी को देने की जरूरत नहीं है भाई इस ठंड में। चलिए, तो आपा ने कहाँ तक कर लिया था? हमने कर लिया था यहाँ तक, हमने ये पढ़ लिया था। देखिए हमने ये कर लिया था ना, रैम की प्रकृति क्या होती है, ये I hope हमने अच्छे से कर लिया था, ठीक है। चलिए, तो रैम की प्रकृति हमने देख ली थी कि वोलेटाइल होती है। वोलेटाइल का मतलब कि अगर कुछ भी रैम के अंदर होगा और अगर लाइट चली जाएगी तो वो उड़ जाएगा, वो इरेज हो जाएगा, ये हमने देख लिया था। रोम क्या होता है? नॉन वोलेटाइल होता है। नॉन वोलेटाइल का मतलब क्या होगा बच्चे कि ये क्या होगा, परमानेंट होगा। ये क्या होगा, परमानेंट होगा, यानी रोम के अंदर आप कुछ भी लिखोगे तो वो हमेशा के लिए स्थिर रहेगा, वो परमानेंट रहेगा। क्लियर है? <clears throat> Magnetic core memory, magnetic core memory मतलब जिसमें मैग्नेट का इस्तेमाल हुआ हो, जैसे हमारी हार्ड डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क है, तो वो कैसी होगी, नॉन वोलेटाइल होगी, क्योंकि हार्ड डिस्क में तो डाटा हमेशा रहेगा जब तक आप डिलीट ना करो, तो ये भी क्या हुई हमारी, परमानेंट हुई। Semiconductor memory, semiconductor memory जैसे आप बोल सकते हैं रैम बोल सकते हैं, जैसे आप कैश मेमोरी बोल सकते हैं, वो सब टेम्परेरी मेमोरी होती हैं, उनके अंदर डाटा तब तक रहता है जब तक आपकी लाइट दे रहे हो आप, ठीक है। जैसे रैम है वो सेमीकंडक्टर मेमोरी है, इसलिए वो क्या हुई, वोलेटाइल मेमोरी हुई। क्लियर है यहाँ तक? स्क्रीनशॉट ले लो इसका फटाफट और फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलिए, ये है हमारा एम रोम का पूर्ण रूप क्या है, यानी फुल फॉर्म क्या है एम रोम की। एम रोम का मतलब होता है मास्क्ड, यानी आपने कुछ लिखा और उसको मास्क से ढक दिया, यानी अब आप इसमें कुछ और नहीं लिख पाओगे, तो ये क्या होती है, एम रोम, मास्क्ड रोम, यानी रीड ओनली मेमोरी। क्लियर है यहां तक? नेक्स्ट है सीक्वेंशियल एसेस स्टोरेज डिवाइस कौन से, ये ना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चे, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जहां पे भी आपको पूछ ले कि सीक्वेंशियल एसेस, सीक्वेंस का मतलब क्या होता है, यानी क्रम में एसेस करेगा, एसेस का मतलब होता है प्राप्त करना, यानी किसी भी चीज को क्रम में लेगा। ऐसे होती है ना मैग्नेटिक टेप होती है ऐसे, ये सीक्वेंस में पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, यानी ऐसे सीक्वेंस में लेगा, ठीक है। तो जहां पे आपको सीक्वेंशियल एसेस पूछ ले, सीक्वेंशियल एसेस में हमेशा याद रखना चुंबकीय, मैग्नेट का मतलब क्या होता है, चुंबकीय, ठीक है। अच्छा, कई बार तो वो मैग्नेटिक टेप देता है ऑप्शन में, और कई की बार वो खाली है ना इस मैग्नेट को काट देगा और खाली टेप दे देगा ऑप्शन में, तो वो भी ठीक होगा हमारा, ठीक है। चलिए अगला है प्रोसेस्ड डाटा क्या कहलाता है। ये तो सभी को पता है, हम स्टार्टिंग से पढ़ते हैं। डाटा को यूजर देता है, कंप्यूटर या सीपीयू उसको प्रोसेस करेगा और प्रोसेस करके क्या बना देगा, आउटपुट, और उस आउटपुट को हम क्या बोलते हैं, इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन की हिंदी में क्या बोलेंगे, सूचना। क्या बोलेंगे, सूचना। क्लियर है। चलिए, सीपीयू में अस्थायी संग्रहण की प्रक्रिया के दौरान किस हाई स्पीड डिवाइस का प्रयोग होता है। सीधी से बोल रहा है अस्थाई, अस्थाई मतलब टेम्परेरी, संग्रहण मतलब स्टोरेज, यानी सीपीयू के अंदर है ना एक छोटी स्टोरेज डिवाइस लगी होती है जो टेम्परेरीली डाटा को स्टोर करती है, और याद रखना हमेशा कौन सी होती है, रजिस्टर। क्लियर है। यानी ऐसे होता है, देखो ये हमारा जो सीपीयू है ना, सीपीयू के अंदर ही कुछ स्टोरेज डिवाइस लगी होती हैं जिनको रजिस्टर्स बोलते हैं, और बहुत प्रकार के रजिस्टर हैं, जैसे memory buffer register, memory data register, instruction register, program counter, accumulator, INTR, OUTR, ठीक है, मेमोरी, और ये ना सबसे ज्यादा ये आता है एमडीआर, और एक होता है मेमोरी एड्रेस रजिस्टर। ये रजिस्टर है ना स्टोरेज डिवाइस होती है जो सीपीयू के अंदर ही लगी होती है। और अगर आपसे पूछ ले कि सबसे फास्ट मेमोरी कौन सी होती है बच्चे, वो रजिस्टर ही होती है, क्योंकि वो सीपीयू के बिल्कुल अंदर ही लगी हुई है, तो सीपीयू झट से डाटा उठा लेगा इनमें से, ठीक है। अगर रजिस्टर ऑप्शन में ना हो तो आप पेपर के अंदर क्या करके आओगे, तब आप करके आओगे कि सबसे तेज मेमोरी कौन सी होती है, कैश मेमोरी होती है। चलो क्लियर होगा यहां तक, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब बढ़ते हैं आगे। चलो तो ये हमने देख लिया, आगे बढ़ते हैं। ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मदरबोर्ड को किस और नाम से जाना जाता है। मदरबोर्ड को हम पीसीबी भी बोलते हैं, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। और अगर ये पूछ ले कि मदरबोर्ड किस कलर का होता है, अगर हमसे ये पूछ ले कि मदरबोर्ड किस कलर का होता है, तो मदरबोर्ड होता है ग्रीन कलर का। मदरबोर्ड होता है ग्रीन कलर का। दूसरी चीज, मदरबोर्ड को कंप्यूटर का बैकबोन भी बोलते हैं, रीढ़ की हड्डी, बैकबोन ऑफ कंप्यूटर कौन है, मदरबोर्ड होता है। क्लियर। चलो, डिस्क को सेक्टर व ट्रैक में विभाजित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखो बच्चे कैसे, ये देखो, ये हमारी डिस्क होती है, हार्ड डिस्क की कोई भी ऐसे डिस्क ले ली हमने, ये क्या है, ये है डिस्क, ये डिस्क है। अब डिस्क में मैं क्या करूंगा, मैं ऐसे ऐसे ना सर्कल्स कर देता हूं, सर्कल्स।
अब एक बात बताओ, तुम ग्राउंड पे जाते हो तो ग्राउंड पे तो ऐसे ट्रैक बनी होती है ना, इनको क्या बोलेंगे? ट्रैक्स बोलेंगे। इनको क्या बोलेंगे? ये ट्रैक होगी, एक ट्रैक, दूसरी ट्रैक, तीसरी ट्रैक, चौथी, ये ट्रैक जीरो होती है, ठीक है। अब मैंने क्या किया, इस ट्रैक को भी फर्दर हिस्सों में बांट दिया, इस फर्दर हिस्से में बांट दिया, तो ये क्या हो गया बच्चे, ये छोटा छोटा ऐसा दिख रहा है ना आपको, ये क्या हो गया, ये हो गया सेक्टर। और इस पूरी प्रक्रिया को क्या बोलेंगे? फॉर्मेटिंग बोलेंगे। इस पूरी प्रक्रिया को क्या बोलेंगे? फॉर्मेटिंग। यानी डिस्क को ट्रैक्स व सेक्टर में बांटने की प्रक्रिया, प्रोसेस को क्या बोलेंगे? फॉर्मेटिंग बोलेंगे। और अगर पेपर में वर्ड आ जाए फॉर्मेट क्या होता है, फॉर्मेट, फॉर्मेटिंग और फॉर्मेट में फर्क है। फॉर्मेट का मतलब होता है कि डाटा को इरेज कर देना। आप अच्छी फॉर्मेट नहीं मार देते कि मैंने कम-, मैंने फोन को फॉर्मेट मार दिया, मतलब कोई भी डाटा था उसके अंदर आपने उसको मिटा दिया, आपने उसको इरेज कर दिया। और फॉर्मेटिंग का मतलब होता है डिस्क को ट्रैक व सेक्टर में बांटने की प्रक्रिया। क्लियर है? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं। चलो ये हो गया। प्रोग्राम की सेट निर्माण के समय कंप्यूटर को रीड ओनली मेमोरी में प्री इंस्टॉल, एक मिनट, हाँ, प्रोग्राम की सेट निर्माण के समय कंप्यूटर को रीड ओनली मेमोरी यानी रोम में प्री इंस्टॉल किया जाता है, इसे कहते हैं फर्मवेयर। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। मतलब ये क्या करेगा, जब हम कोई भी प्रोग्राम के लिए सेट्स ऑफ इंस्ट्रक्शंस लिख रहे हैं ना, तब कंप्यूटर में जो रोम होती है उसमें से पहले से प्री इंस्टॉल कर देते हैं। प्री मतलब पहले, पहले से इंस्टॉल किया जाता है, उसको क्या बोलते हैं? फर्मवेयर बोलते हैं। ईडीओ रैम का पूर्ण रूप क्या है? EDO extended data output. RAM की फुल फॉर्म तो हमें पता ही है, तो ईडीओ की फुल फॉर्म क्या हुई? Extended data output. Clear? चलो, इस मेमोरी को मिटाया और प्रोग्राम किया जा सकता है, मतलब रीराइटेबल है। इसका प्रयोग cellular phone, digital camera, digital set top box और एक ना एनिमेशन भी आता है पेपर में, यानी एनिमेशन में होता है। अच्छा, एनिमेशन नहीं, वो फ्लैश आपको वेब ब्राउजर में मिलेगा। वो कौन सी होती है? फ्लैश मेमोरी होती है। फ्लैश मेमोरी सीधी सी बात है, फ्लैश मेमोरी को बोलते हैं, इसे यूएसबी मेमोरी भी बोलते हैं, इलेक्ट्रिकल मेमोरी भी बोलते हैं। जैसे आपकी पेन ड्राइव है, जैसे आपकी मेमोरी कार्ड है, आपका सिक्योर्ड एसडी कार्ड है, ठीक है, सॉलिड स्टेट ड्राइव है। पेन ड्राइव में लिख भी सकते हो, हटा भी सकते हो। कैमरा, डिजिटल कैमरा में यूज होती है ना मेमोरी कार्ड्स, इसमें यही तो लिख रखा है कि digital set top box, digital camera, ठीक है, फोन में यूज करते हैं, चिप को यूज करते हैं भाई, मेमोरी कार्ड्स को यूज करते हैं ना, और उसमें लिख भी सकते हो, मतलब कुछ डाल भी सकते हो और डिलीट भी कर सकते हो, यानी रीराइटेबल है वो। किस उन, उस मेमोरी को क्या बोलेंगे? Flash memory. और फ्लैश मेमोरी का दूसरा नाम क्या होगा? Electrical memory. क्या होगा दूसरा नाम? Electrical memory. Clear?
चलो, हार्ड डिस्क की मेमोरी जिसे सीपीयू एक्सटेंडेड रैम की तरह प्रयोग करता है, वर्चुअल मेमोरी। वो क्या होता है, जो हमारा वर्चुअल मेमोरी क्या होता है, जो हमारी हार्ड डिस्क होती है ना, हार्ड डिस्क का कुछ स्पेस कंप्यूटर अपने लिए वैकेंट रख लेता है, यानी उसमें आप डाटा नहीं लिख पाओगे। और जब रैम फुल हो जाती है ना, तो कंप्यूटर क्या करेगा, उस बचे हुए हार्ड डिस्क स्पेस को रैम की तरह प्रयोग करेगा, यानी रैम को उसने बढ़ा दिया, एक्सटेंड कर दिया, और उस मेमोरी को क्या बोलते हैं, वर्चुअल मेमोरी। वर्चुअल मतलब आभासी, मतलब रियलिटी में नहीं होती, बस हमें आभास होता है कि ऐसी कोई मेमोरी है। रियलिटी में तो हार्ड डिस्क है वो, अलग से कोई मेमोरी थोड़ी है, यानी आभासी मेमोरी है वो, इमेजिनरी मेमोरी है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला है, हार्ड डिस्क बनाने में सबसे बड़ी निर्माता कंपनी कौन सी है? सीगेट। हार्ड डिस्क बनाने की सबसे बड़ी कंपनी कौन सी है? सीगेट। अच्छा, स्क्रीनशॉट नहीं लिया क्या आपने उसका? लो फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, ये लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। आगे बढ़ते हैं फिर। चलो नेक्स्ट क्या है, हम्म, अनुदेशों का सेट जो कंप्यूटर को क्या करना है यह बताता है, उसे क्या कहते हैं? प्रोग्राम कहते हैं। भाई अगर ये आपसे पूछ लेना कि प्रोग्राम क्या है, देखो सीधी सी बात है ये, अगर ये आपसे पूछ ले प्रोग्राम क्या है, प्रोग्राम है सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस, यानी बहुत सारे निर्देशों का समूह, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस। इंस्ट्रक्शंस का मतलब क्या होता है? निर्देश। और कंप्यूटर को क्या करना है, कंप्यूटर यूजर किसके द्वारा बताएगा? निर्देशों के द्वारा बताएगा, ठीक है। प्रोग्राम क्या है? सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस। और अगर ये पूछ ले सॉफ्टवेयर क्या है, अगर आपसे ये पूछ ले कि सॉफ्टवेयर क्या है, तो सॉफ्टवेयर क्या है? सेट ऑफ प्रोग्राम्स, ठीक है। सॉफ्टवेयर कब बनेगा? बहुत सारे प्रोग्राम के जोड़ने से। और प्रोग्राम कब बनेगा? बहुत सारी इंस्ट्रक्शंस के लिए। जैसे देखो, अगर मैं एक प्रोग्राम लिखूं फटाफट कि ये से मेन है, स्टार्ट कर दिया मैंने, इंट ए बी सी कर दिया, ठीक है। फिर उसके बाद में मैं कुछ प्रिंट एफ लगा देता हूँ, प्रिंट एफ डाल देता हूँ, ठीक है, एंटर नंबर, एंटर नंबर, मतलब ऐसे मैं कुछ भी प्रोग्राम लिख रहा हूँ, ठीक है, मैंने प्रोग्राम लिखता है ऐसे, ठीक है। ये क्या है? Instruction, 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 यानी बहुत सारे तुमने इंस्ट्रक्शन दिए और इन बहुत सारे इंस्ट्रक्शन, इन बहुत सारे इंस्ट्रक्शन जुड़ के ये पूरा क्या बन गया? ये पूरा बन गया मेरा प्रोग्राम। पूरा क्या बन गया? ये प्रोग्राम बन गया। क्लियर है? तो तीन ही क्वेश्चन, इसमें क्या क्वेश्चन बनेंगे? सॉफ्टवेयर किससे मिलने से बनता है? बहुत सारे प्रोग्राम के। और प्रोग्राम कैसे बनता है? बहुत सारे इंस्ट्रक्शन से। क्लियर हुई? चलो अब आगे बढ़ते हैं। डाटा को सुनियोजित रिकॉर्ड रखने के लिए किस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है? यानी बहुत सारा डाटा है तुम्हारे पास, यानी क्लास के अंदर बहुत सारे बच्चे हैं, तो उनका बहुत डाटा हो गया, नाम, roll number, father's name, mobile number होता है ना, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, डाटाबेस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं। डाटाबेस सॉफ्टवेयर जैसे स्कूल्स में भी होता है, लाइब्रेरीज में भी होता है। यहाँ पे हो गया name, father name, mobile number, home address, तो पहले बच्चे का ए का, बी का, सी का, ऐसे बढ़ता गया, चलता, चलता गया। तो ये डाटाबेस सॉफ्टवेयर में हम डाटा को अरेंज कर सकते हैं, यानी सुनियोजित किया जा सकता है। अगला पूछ रहा है हमसे ये, नेक्स्ट, मूल स्रोत से किसी भिन्न डेस्टिनेशन पर कॉपी करके डाटा का संरक्षण करना क्या कहलाता है? वो ऐसे बोल रहा है कि भाई आपका डाटा मान लो कहीं फोन में है और आप उस डाटा की कॉपी कहीं और रखना चाहते हैं। जैसे व्हाट्सएप पे नहीं होता अपना, व्हाट्सएप पे क्या होता है, अपनी चैट होती है, लेकिन आप उस चैट को ना कहीं कॉपी करके कहीं और रख देते हैं ताकि अगर बाई चांस अपने व्हाट्सएप उड़ गया हमारा, हम दोबारा इंस्टॉल करें तो वो चैट वापस आ जाए। उसको क्या बोलेंगे? बैकअप बोलेंगे। ऐसे मान लो हमारी इमेजेस होती है फोन के अंदर, तो हम उसका लैपटॉप में कॉपी बना के नहीं रख देते, उसको बैकअप बोलते हैं, ठीक है। चलो, एक प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर जिसे कंप्यूटर का उपयोग करना आसान हो जाता है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर बोलते हैं भाई। ये कंप्यूटर को ना, ये प्रोग्राम को, सॉफ्टवेयर को मदद करता है बेहतरीन बनने में। कैसे? देखो इसको ना सीधी सी एक क्वेश्चन ही आएगा, इसका क्वेश्चन ही आएगा। यूटिलिटी क्या होता है? यूटिलिटी सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर होते हैं जो कंप्यूटर की फंक्शनैलिटी, जो कंप्यूटर की फंक्शनैलिटी को बढ़ा देते हैं, फंक्शनैलिटी को बढ़ा देते हैं। फंक्शनैलिटी यानी उपयोगिता को बढ़ा देंगे। जैसे मान लो मेरे पास एक कंप्यूटर था, मेरे पास क्या है, एक कंप्यूटर था, ठीक है। अब ये सारे नॉर्मल काम कर पाएगा कंप्यूटर, तो सारे नॉर्मल काम कर पाएगा। अब मैंने क्या किया, इसके साथ ना एक प्रिंटर लगा दिया। मैंने क्या किया, इसके साथ एक प्रिंटर लगा दिया। तो जैसे ही मैंने प्रिंटर लगाया तो अब ये कंप्यूटर प्रिंट भी दे सकता है, यानी मैंने इसका एक फंक्शन और बढ़ा दिया, मैंने इसका उपयोग बढ़ा दिया कंप्यूटर का। तो ये क्या है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के कारण हुआ। दूसरा, मान लो मैंने इसके साथ ना कोई एक आ, क्या बोलते हैं, सॉफ्टवेयर लग, आ, मतलब वो लगा दिया, प्रिंटर लगा दिया। अब तो तुम क्या सोचोगे ये यूटिलिटी कैसे हुआ, इनके अंदर एक सॉफ्टवेयर चल रहा है, इनकी यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर है। और पेपर में जो इसके एग्जांपल आते हैं ना, जैसे पेपर में आता है डिस्क क्लीनर, तुम्हारे फोन में नहीं होता, क्लीन कर देते हो तो फोन तेज चलने लग जाता है। एंटीवायरस सॉफ्टवेयर, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर, तुम्हारा फोन में कोई वायरस आ गया, तुम्हारे कंप्यूटर में कोई वायरस आ गया, तुमने एंटीवायरस डाला तो वो क्या हो गया, फोन बेहतरीन चलने लग गया। क्लियर है? चलो ऐसे ही ये हमारे क्या होते हैं, यानी ये क्या करेंगे, किसी प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर को जिससे कंप्यूटर का उपयोग करना आसान हो जाता है, जैसे डिस्क क्लीनर हो गया, ठीक है, और हमारा एंटीवायरस सॉफ्टवेयर हो गया, ये सब था। सॉफ्टवेयर का प्राथमिक उद्देश्य डाटा को किस में बदलना होता है? भाई ये तो बचपन से ही पढ़ते आए हैं, सूचना में। डाटा को इंफॉर्मेशन में बदलेंगे, डाटा को सूचना में बदलेंगे। क्लियर? चलो, सॉफ्टवेयर कोड में त्रुटियां ढूंढने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? देखो त्रुटियां का, त्रुटियां ना, ये त्रुटियां मतलब होता है कोई कमी होना, कोई कमी होना। और ये मैं बता देता हूं तुम्हें फटाफट। देखो, अगर तुम्हारे कंप्यूटर में कोई एरर है, यानी कोई दिक्कत है, तो इस एरर को बोलेंगे बग। क्या बोलेंगे? बग। इस एरर को ढूंढना यानी चेक करना, पता लगाना कि एरर है या नहीं है, इस प्रक्रिया को बोलेंगे टेस्टिंग। क्या बोलेंगे इसको? टेस्टिंग करना, चेक करना कि बग है या नहीं है। और इस एरर को रिमूव करना, इस एरर को रिमूव करना, दूर करना, इस प्रक्रिया को क्या बोलेंगे? डिबग। एरर को बग, ढूंढने को टेस्टिंग और दूर करने को डिबग। ठीक है, ये तीन वर्ड आते हैं। तो अभी हमारा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे कि हमसे ये पूछ रहा है त्रुटियाँ ढूँढने की प्रक्रिया, वैसे इसका आंसर ना टेस्टिंग होना चाहिए। इसका आंसर अगर मैं टेक्निकल के हिसाब से बताऊं ना तो टेस्टिंग होना चाहिए जो सॉफ्टवेयर डेवलपर लाइन में होता है। लेकिन ढूँढने का मतलब क्या है, इस ये कहना चाहता है कि हमने दूरी कर दिया, हमने उस एरर को दूरी कर दिया, इसलिए क्या कर दिया गया, डिबगिंग, इसलिए डिबगिंग। जनरली अगर मैं आपको एक्चुअलिटी में टेक्निकल लैंग्वेज की भा-, भाषा में बताऊं तो उसको टेस्टिंग बोलेंगे। लेकिन अगर आपके पेपर में कोई भी क्वेश्चन आता है ना, टेक्निक, आपको भी Competitive Exams देते हैं, चाहे HSSC हो या फिर आपका आर्मी का पेपर हो, किसी चीज का पेपर हो, अगर वहां पे ऑप्शन डिबगिंग दे रखा है और टेस्टिंग भी दे रखा है ना, तो, तो पहले करना टेस्टिंग। अगर टेस्टिंग ऑप्शन में नहीं है तब करके आना डिबगिंग। और मोस्टली तुम्हें टेस्टिंग मिलेगा ही नहीं ऑप्शन में, वो इतना डीप में नहीं जाते, वो हमेशा सीधा डबिंग उठा के दे देंगे। क्लियर है? चलो, ज्ञात सॉफ्टवेयर बग के लिए रिपेयर जो इंटरनेट पर बिना चार्ज उपलब्ध होते, बिना चार्ज मतलब जिनके पैसे नहीं लगते, उसे क्या कहते हैं? कई बार है ना हमारे किसी सॉफ्टवेयर में दिक्कत आ जाती है कंप्यूटर के अंदर, तो उसको ठीक करना पड़ेगा, यानी डॉक्टर को बुलाना पड़ेगा, और वो डॉक्टर कहलाता है कंप्यूटर की भाषा में पैच। यानी पैच एक फ्री सॉफ्टवेयर होते हैं, फ्री प्रोग्राम्स होते हैं जो हमारी कोई भी दिक्कत आई है उसको ठीक कर देते हैं। कौन सा प्रोग्राम कंप्यूटर के विभिन्न भागों का नियंत्रण करता है और प्रयोक्ता को कंप्यूटर के साथ इंटरेक्ट करने देता है? Operating system. ये मैं बताता हूं तुम्हें एक जुगाड़ का मेथड। अगर तुम पेपर में बैठे हो और अगर कोई ऐसा क्वेश्चन मिल जाए जो तुम्हें नहीं आता, बिल्कुल ही नहीं आता, और अगर तुम्हें कोई उसका ऑप्शन दिख रखा है ऑपरेटिंग सिस्टम ओएस, अगर तुम्हें वहां पे कोई ऑपरेशन, अ, ऑप्शन दे रखा है ऑपरेटिंग सिस्टम, तो आँख बंद करके उस ऑपरेटिंग सिस्टम को टिक करके आ जाना। 99% चांस है कि तुम्हारा क्वेश्चन बिल्कुल ठीक होगा। ठीक है, ये ऐसे कहता है कि इसने ऐसे बोला, ये मान लो कंप्यूटर है, ये कंप्यूटर के हार्डवेयर है, हार्डवेयर तो हमें नहीं दिखते ना, कंप्यूटर के जो अंदर लगे हुए हैं, रैम, मदरबोर्ड, ये सब हमें नहीं दिखता, ये हम है, ये यूजर है, यानी हम है। तो हमारी इन दोनों की बातचीत कौन करवाएगा, इंटरेक्शन कौन करवाएगा? तो बीच में क्या होता है, ओएस, ऑपरेटिंग सिस्टम। जैसे तुम्हें तो क्या दिखती है, विंडो, तुम्हें फोन चलाते हो तो तुम्हें क्या दिखता है, एंड्रॉइड। तो हमें तो बस यही दिखता है ना। अब पीछे क्या काम हो रहा है वो सब इनका काम है करना, ओएस एंड्रॉइड का। यानी कंप्यूटर हार्डवेयर और यूजर के बीच में बातचीत, इंटरेक्शन कौन करवाएगा, ओएस करवाएगा। कौन करवाएगा, ओएस करवाएगा। चलो नेक्स्ट, एमएस डोस क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर। एमएस डोस क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर। कोई भी जो हमारे कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर होता है वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर और दूसरा होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। दूसरा क्या होता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। क्या होगा, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर वो होता है जो सिस्टम खुद के लिए यूज करे। सिस्टम का मतलब कंप्यूटर, यानी वो सॉफ्टवेयर जो कंप्यूटर खुद के लिए यूज करता है वो सिस्टम सॉफ्टवेयर कहलाएगा, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया। ठीक है, एप्लीकेशन से तुम्हें वर्ड दिख रहा है ऐप, दिख रहा है ना, ऐप। और ऐप का इस्तेमाल कौन करता है, हम, यानी वो सॉफ्टवेयर जो हम इस्तेमाल करते हैं, जैसे MS Office, Paint, VLC media player, ये सब हम यूज करेंगे। ठीक है, ये हम यूज करेंगे और ये कंप्यूटर खुद के लिए यूज करेगा। अब ये है एमएस डोस, ऑपरेटिंग सिस्टम है, ऑपरेटिंग सिस्टम तो कंप्यूटर खुद यूज करता है, तो ये क्या हो गया? System software. Clear हुई बात? नेक्स्ट, यूनिक्स का विकास कब हुआ? यूनिक्स यानी ऑपरेटिंग सिस्टम का कब आया? 1969 में आया। कौन सा? यूनिक्स, यूनिक्स, ठीक है। एमएस डोस कौन सा पैकेज डाटाबेस के रूप में अधिक पाया जाता है? जो ये एमएस डोस है ना, जो डाटाबेस है, डाटाबेस का कौन सा रूप ज्यादा पाया जाता है? डी बेस थ्री। कौन सा होता है? डी बेस थ्री। ये भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, आप स्किप कर सकते हो। डोस का पूरा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डोस का पूरा नाम क्या है? Disk operating system. डोस का पूरा नाम क्या है? Disk operating system. User और ऑपरेटिंग सिस्टम के बीच इंटरेक्शन के तरीके का कौन सा कंट्रोल, कौन कंट्रोल करता है? Language translator. Language translator की क्या जरूरत, क्यों जरूरत पड़ी हमें? अब हम जानते हैं हाई लेवल लैंग्वेज, हम, हम क्या कौन सी लैंग्वेज जानते हैं? High level language. और जो कंप्यूटर है वो समझता है लो लेवल लैंग्वेज, यानी जीरो और वन की लैंग्वेज। तो बीच में हमें एक ऐसा ट्रांसलेटर चाहिए, यो ऐसा परिवर्तन वाला चाहिए जो हमारी भाषा को कंप्यूटर की भाषा में ट्रांसलेट कर दे, और उसी को क्या बोलेंगे? लैंग्वेज ट्रांसलेटर, यानी किसी दूसरी भाषा को किसी अन्य भाषा में ट्रांसलेट कर दिया। ठीक है, यहां तक ये हुआ क्लियर। तो ये काम होता है हमारे लैंग्वेज ट्रांसलेटर का। चलिए दोस्तों, आज की क्लास यहीं तक रखते हैं, अगली क्लास में मिलेंगे। आपने मुझे सुना, thank you so much. अंत में बस यही कहना चाहूंगा, ईश्वर में आस्था है, मुश्किलों में रास्ता है। अगर दोस्तों आपको ये सीरीज अच्छी लग रही है तो अपने फ्रेंड्स में शेयर करिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि डेली जो वीडियोस अपडेट होती है ना, आपका नोटिफिकेशन उसके आप तक पहुंच जाए। और इन पीडीएफ्स के लिए मैंने आपको बता रखा है, Telegram चैनल है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है, ठीक है। This is Anshul Garg signing off, bye bye, take care, जय हनुमान जी की।